हेलो फ्रेंड्स, om shanti. मैं हूँ श्रद्धा, आपके लिए लेकर आई हूँ फिर एक नई मोटिवेशनल inspirational stories. आज की जो हमारी स्टोरी है उसका नाम है सुंदर सीख। हाँ दोस्तों, आज की जो स्टोरी है उस स्टोरी में बताया है कि कैसा जो बच्चे रहते हैं वो अपने पिता माता पिता को कॉपी करते हैं। जो कर्म हम करते हैं वही कर्म हमारे बच्चे भी करते हैं। पर कुछ कुछ ऐसे होते हैं कि उस काम से गलत मोड़ पर निकल जाते हैं और कुछ जो होते हैं उससे कुछ नई शिक्षा ले लेते हैं। तो आज की कहानी हमारी इसी बेस पर है और बहुत छोटी सी लेकिन बहुत सुंदर सी स्टोरी है। मैं आशा करती हूँ आपको मेरी स्टोरीज़ अच्छी लग रही होगी। अगर आप इसे, आपको ये पसंद आ रही होगी तो प्लीज़ इसे लाइक करें और शेयर करके दूसरों तक भी इसे पहुंचाएं। और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब ज़रूर से कर लें। कमेंट बॉक्स में कमेंट भी करके बताएं कि आपको स्टोरीज़ कैसी लग रही है, ताकि मेरा मोटिवेशन बढ़ता रहे। और अगर आप चाहें तो इन स्टोरीज़ को हिंदी और इंग्लिश दोनों में पढ़ सकते हैं, जिसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। क्योंकि कुछ लोगों के मेरे पास कॉल्स आ रहे हैं, कुछ के मैसेजेस आ रहे हैं कि हम इन स्टोरीज़ को पढ़ना चाहते हैं, हमारे, हमें लिख कर के चाहिए इन स्टोरीज़ को, तो आप इन स्टोरीज़ को मेरे ब्लॉग चैनल से उठा सकते हैं। आपको सारी ही स्टोरीज़ हिंदी और इंग्लिश में मिल जाएंगी। आप इन स्टोरीज़ को फेसबुक पर या यूट्यूब पर जा कर के सुन सकते हैं। फेसबुक पे मेरा जो चैनल है वो इंस्पिरेशनल स्टोरी श्रद्धा के नाम से है और यूट्यूब पे inspirational stories के नाम से है। चलिए आज की जो कहानी है उसकी शुरुआत करते हैं। एक दिन स्कूल में छुट्टी की घोषणा होने के कारण एक दर्जी का बेटा अपने पापा की दुकान पर चला गया। वहाँ जाकर वो बड़े ध्यान से अपने पापा को काम करता हुआ देखने लगा। उसने देखा कि उसके पापा कैंची से कपड़ों को काटते हैं और कैंची को पैरों के पास टांग में दबा रखते हैं, फिर सुई से उसको सीते हैं और सीने के बाद सुई को अपनी टोपी पर लगा देते हैं। जब उसने इसी क्रिया को चार पांच देखा तो उससे रहा नहीं गया, तो उसने अपने पापा से कहा कि वह एक बात उनसे पूछना चाहता है। तो उसके पिताजी ने कहा, बोलो बेटा क्या पूछना चाहते हो? तो वो लड़का बोलता है, पापा मैं बड़ी देर से आपको देख रहा हूँ कि आप जब भी कपड़े काटते हैं उसके बाद कैंची को पैरों के नीचे दबा देते हैं और जब भी सुई से कपड़ा सीने के बाद अपने टोपी पर लगा देते हैं, ऐसा क्यों? इसका जो उत्तर पापा ने दिया उन दो पंक्तियों में मानो उसने ज़िंदगी का सार उस बच्चे को समझा दिया।
उत्तर था, बेटा कैंची काटने का काम करती है और सुई जोड़ने का काम करती है, और काटने वाले की जगह हमेशा नीचे होती है, परंतु जोड़ने वाले की जगह हमेशा ऊपर होती है। यही कारण है मैं सुई को हमेशा सो टोपी के ऊपर लगाता हूँ और कैंची को पैरों के नीचे रखता हूँ। इसलिए अगर जीवन में ऊंचाइयों को छूना है तो जोड़ने वाले बने, तोड़ने वाले नहीं। दोस्तों, आज दुनिया में बहुत सारे लोग होते हैं जो एक दूसरे के अब बिगड़े, अब काम को बिगाड़ने के लिए उसे तोड़ने की कोशिश करते हैं। किसी को ऊपर उठता देख ईर्ष्यावश, जलनवश उसे ख़राब करने की कोशिश करते हैं। लेकिन आप सोचिए कि उससे उनको फ़ायदा क्या मिल रहा है। आज जो इंसान अगर किसी का काम बिगाड़ने की सोच रहा है तो वो खुद का भी काम बिगाड़ ही रहा है, क्योंकि वो खुद के मन को भी बिगाड़ रहा है। लेकिन अगर आप किसी को जोड़ने की, किसी को मिलाने की कोशिश कर रहे हैं तो आपको सिर्फ अपनी ही नहीं दूसरों की भी दुआएं मिल रही है, परमात्मा की दुआएं मिल रही है, क्योंकि आप किसी के मददगार बन रहे हैं। तो तोड़ना तो दुनिया के हर व्यक्ति का काम है, पर क्या हम जोड़ने वाले नहीं बन सकते? क्या हम किसी को मिलाने वाले नहीं बन सकते? क्या हम अच्छाई को धारण नहीं कर सकते? अब लोगों बोलते हैं क्या एक के अच्छा बनने से सारी दुनिया अच्छी हो जाएगी क्या? लेकिन एक भी शुरुआत तो करे। अगर हम एक भी इसकी शुरुआत करेंगे तो दुनिया खुद ब खुद अच्छी हो जाएगी। अगर एक भी ये गलत ही सोच रखेगा तो कोई भी दुनिया का व्यक्ति सुधर ही नहीं पाएगा। और क्या पता एक एक करके ही पूरी दुनिया बदल जाए। हम अपना पैर कदम बढ़ाए तो सही, उस शुरुआत, उसकी शुरुआत करने की कोशिश तो करें। तो ये सुंदर सीख सदा ध्यान रखिए कि हमेशा जोड़ने वाले को भी ऊपर रखा जाता है। दुनिया में भी लोग उन जोड़ने वाले को पसंद करते हैं और जो विलन होता है, नेगेटिव कैरेक्टर होता है, तोड़ने वाला होता है, उसको नीचे रखते हैं। तो आज से हम भी जोड़ने का ही काम करें, ना कि तोड़ने का। om shanti.